Guys, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, उत्तराखंड में तीन जिलों में भारी बारिश का ALERT जारी किया गया है। तो कौन से वो तीन जिले हैं वो इस वीडियो में हम देख लेते हैं। इससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जैसे वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो उत्तराखंड में मानसून की बढ़ती गतिविधि के साथ ही भारी बारिश का सिलसिला भी शुरू हो गया है। कुमाऊं से लेकर गढ़वाल तक भीषण गर्मी से जूझ रहे लोगों को बारिश से राहत मिल रही है। देर रात से राजधानी देहरादून समेत सभी पहाड़ी जिलों में तेज बारिश हुई। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटे के लिए पिथौरागढ़, अल्मोड़ा और नैनीताल समेत अन्य जिलों में भी येलो ALERT जारी किया गया है। आने वाले 24 घंटों में उत्तराखंड में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा और मौसम ठंडा रहेगा। उत्तराखंड के अधिकांश जिलों में अगले 24 घंटों में भारी बारिश और बिजली गिरने की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग ने येलो ALERT जारी किया है। अगले 24 घंटों में देहरादून में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। ऐसे में सभी जिलों के लोगों को सतर्क रहने की जरूरत है। देहरादून में मंगलवार को ही भारी बारिश से राजधानी का मौसम पूरी तरह बदल गया है। कुछ दिन पहले तब भीषण गर्मी से परेशान देहरादून वासियों को बारिश से राहत मिली है। तापमान में गिरावट तो है, लेकिन बारिश से परेशानियां भी बढ़ गई है। काफी सारी वायरल वीडियोस भी आप लोगों ने देखी होंगी। बारिश के चलते देहरादून के ज्यादातर इलाकों में पानी भर गया है। महाराजा अग्रसेन चौक, दिलाराम चौक, घंटाघर, चकराता रोड, कारगी चौक, ISBT, Dalanwala, Rajpur road, Nehru colony, Indira Nagar समेत अधिकांश इलाकों में भारी जलभराव और चौराहों पर जलभराव हो गया है। इससे यातायात व्यवस्था भी प्रभावित हुई और मंगलवार को देहरादून में काफी देर तक जाम भी लगा रहा। तो हरिद्वार में भी बारिश के कारण कई जगह पर जल जमाव हो गया है। व्यापारियों का कहना है कि जल जमाव के कारण लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और नालों की सफाई नहीं होने से दुकानों के बाहर भी बारिश का पानी जमा है। हरिद्वार में अधिकतम तापमान 31.5 और न्यूनतम तापमान 23.7 दर्ज किया गया है। तो तीन जिले मैंने आप लोगों को बता दिया है, जो है नैनीताल, पिथौरागढ़ और अल्मोड़ा में भारी बारिश का ALERT है। तो आप सब लोग अपना ख्याल रखें, जब तक जरूरी ना हो घर से बाहर ना निकले। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.